नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ राधा अग्रवाल और आप देख रहे हैं Vistaar News. AIDS, HIV, ये वो शब्द है जिनको सुनकर आम आदमी की रूह कांप जाती है। इंसान डर जाता है कि समाज में उसकी बेइज्जती हो जाएगी, समाज क्या कहेगा। लेकिन आज विश्व AIDS दिवस के मौके पर हमने ठाना है कि आपको जागरूक करना है, आपको बताना है कि आपका इलाज कितना जरूरी है, क्योंकि अब डरना नहीं है, अपने स्वास्थ्य के बारे में सोचना है, वो भी तब जब छत्तीसगढ़ की सरकार आपके बेहतर स्वास्थ्य के लिए प्रतिबद्ध हो, क्योंकि हर दिन हर जिले में इस खतरनाक बीमारी से लड़ने के लिए सरकार निःशुल्क सुविधा उपलब्ध करा रही है। विश्व AIDS दिवस के मौके पर इस बार का थीम है टेक द राइट पाथ, और इसी राइट पाथ पर आपको बढ़ाने के लिए, विस्तार से समझाने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर खेमराज सोनवानी, जो अतिरिक्त परियोजना संचालक हैं राज्य AIDS नियंत्रण समिति के, जिनसे आज हम समझेंगे कि AIDS क्या है, उसके क्या लक्षण हैं, इस बीमारी से कैसे छुटकारा पाना है। लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट देख लीजिए कि छत्तीसगढ़ सरकार AIDS से निजात पाने के लिए क्या कुछ कर रही है।
विश्व AIDS दिवस यह सिर्फ एक दिन नहीं है, ये एक संकल्प है, एक उम्मीद है, एक प्रेरणा है। विश्व AIDS दिवस हमारे भीतर जागरूकता और एकता का संदेश देता है। HIV संक्रमण सिर्फ एक शारीरिक बीमारी नहीं, बल्कि यह समाज के उन छिपे हुए डर और भेदभाव का प्रतीक बन चुका है, जिन्हें हमें खत्म करना है। लेकिन अब हर कदम पर यह संदेश गूंज रहा है, हम साथ हैं, हम सुरक्षित हैं। एक ऐसी लड़ाई जो हम सब मिलकर लड़ रहे हैं और एक ऐसी दुनिया बनाने की जहां HIV संक्रमित व्यक्ति भी सम्मान और समानता के साथ जी सके। इसी दिशा में काम करते हुए छत्तीसगढ़ के विष्णुदेव साय सरकार ने हमेशा अपनी प्राथमिकता में स्वास्थ्य को सबसे ऊपर रखा है। HIV और AIDS के प्रति जागरूकता बढ़ाने, इलाज और बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार लगातार नए कदम उठा रही है। आज एंटी रेट्रोवायरल दवाइयों का वितरण किया जा रहा है, जो न केवल मरीजों की जीवन गुणवत्ता को बेहतर बना रहा है, बल्कि उनके भविष्य को भी सुरक्षित कर रहा है। साथ ही केंद्र और छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा निःशुल्क इलाज किया जा रहा है और प्रदेश को AIDS मुक्त बनाने की दिशा में लगातार बेहतर कदम भी उठाए जा रहे हैं।
देखिए, AIDS एक ऐसा बीमारी है जिसका उपचार जागरूकता से ही कर सकते हैं हम। वैसे तो उसके तमाम जन जागरूकता के लिए विभाग के द्वारा आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं, प्रचार प्रसार किए जा रहे हैं, लोगों के अवेयरनेस किया जा रहा है, परंतु ये सामाजिक विषय है और समाज में इसके विषय में जानकारी होना चाहिए और इसके लिए हमारा स्वास्थ्य महकमा नीचे मितानिन से लेके ऊपर तक हम सब लोग AIDS के बारे में बताने का और प्रचार प्रसार करने का काम कर रहे हैं और जो संक्रमित हैं उनके उपचार के लिए, उनके पुनर्वास के लिए, उनके स्वरोजगार के लिए भी सरकार काम कर रही है। साथ ही साथ जो जांच का स्पीड है उसको हम और तेज कर रहे हैं, हर स्तर पर प्रचार प्रसार कर रहे हैं और जांच भी कुछ चिन्हित क्षेत्रों को, चूँकि हम सार्वजनिक नहीं कर सकते उन क्षेत्रों को भी, उन व्यक्तियों को भी, लेकिन लगातार हम जांच में गति ला रहे हैं और गति के साथ साथ जो आइडेंटिफाइड हो रहे हैं उनके लिए उपचार के लिए दवाइयों के साथ साथ उनके स्वरोजगार के लिए भी और उनके किस प्रकार से उनके बीच में एक समन्वय बनाकर उनको सामान्य जीवन जीने के लिए हम प्रेरित कर सकें, वैसा भी हम कर रहे हैं।
आज छत्तीसगढ़ सरकार के मार्गदर्शन में जनहित को ध्यान में रखते हुए राज्य में 8 एआरटी सेंटर और एक सौ सैंतीस एचआईवी जांच और परामर्श केंद्र काम कर रहे हैं, जहां लोग न सिर्फ एचआईवी से बचने के उपाय जान सकते हैं, बल्कि सुरक्षित यौन व्यवहार के बारे में भी मार्गदर्शन प्राप्त कर रहे हैं। इन केंद्रों के माध्यम से हर व्यक्ति को इस गंभीर बीमारी से बचाव के लिए हर संभव सहायता प्रदान की जा रही है और लोगों का उचित मार्गदर्शन किया जा रहा है।
विश्व AIDS दिवस एक दिसंबर जो मनाया जाता है। HIV एक गंभीर बीमारी है जिसकी रोकथाम एवं उसके प्रति जागरूकता हेतु केंद्र एवं राज्य सरकार के सहयोग से जो प्रोग्राम होता है जिसको हम नेशनल AIDS कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, वो एक प्रोग्राम चला रही है। इसके लिए सारे मेडिकल कॉलेज और जिला स्तर पर एआरटी सेंटर्स स्थापित किए गए हैं। इन एआरटी सेंटर्स में विश्व स्तरीय दवाइयाँ पूर्णतः मरीज जो रहते हैं, HIV पॉजिटिव पेशेंट्स रहते हैं, उनको मुफ्त में उपलब्ध कराई जाती हैं। सारी जो जांच हैं वो चाहे वो चाहे वो खून से संबंधित हो, चाहे वो सीटी स्कैन या एमआरआई, जितनी भी जांच है वो मरीज लोगों को जो HIV पॉजिटिव हैं वो भी पूरी मुफ्त में की जाती हैं। एवं उनकी साथ साथ क्योंकि ऐसे मरीजों में थोड़ी सी मानसिक परेशानी या उनमें डर रहता है समाज के प्रति, तो उनके लिए काउंसलिंग करना, उनको जो राज्य सरकार की जो योजनाएं हैं उनसे जोड़ना, उनके प्रति उनको जागरूक करना कि कुछ योजनाएं जो हैं राज्य सरकार की, चाहे वो रेलवे पास हो, कंसेशन हो या और दूसरी योजनाएं हो, उनका भी जो ज्ञान है उनको दिया जाता है ART प्लस सेंटर में।
लेकिन सिर्फ सेंटर और इलाज ही नहीं, छत्तीसगढ़ सरकार ने HIV और टीबी के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया है। अब आप किसी भी समय टोल फ्री नंबर एक पर HIV के लिए और 104 पर टीबी के लिए कॉल कर पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा सरकार की नाको AIDS ऐप पर और टीबी आरोग्य ऐप पर भी जो आपको इन बीमारियों से संबंधित सभी जानकारी और सावधानियां देते हैं।
जो रेट्रोवायरल थेरेपी है उसको आज हम निःशुल्क कर रहे हैं, उनके लिए पूरी दवाइयाँ निःशुल्क दे रहे हैं और उनको ऐसा ना हो मानसिक रूप से कि वो समाज से अलग कट गए हैं, इसलिए उनको कौशल विकास के लिए उनका वो भी प्रशिक्षण भी करा रहे हैं, उनके स्वरोजगार की भी हम चिंता कर रहे हैं। और कोशिश हमारा पहला लक्ष्य है कि AIDS जो एक संक्रमण से होता है उसके संक्रमण को हम पूरी तरह से समाप्त कर सकें।
इसके अलावा आप सरकार की NACO AIDS ऐप को और टीबी आरोग्य ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको इन बीमारियों से संबंधित सभी आवश्यक जानकारी और सावधानियां देते हैं। आज छत्तीसगढ़ सरकार की कोशिशों के साथ HIV संक्रमित लोगों के लिए बेहतर इलाज, समर्थन और जीवन जीने के नए अवसर उपलब्ध हो रहे हैं। छत्तीसगढ़ सरकार की पहल ने न केवल प्रदेश में जागरूकता बढ़ाई है, बल्कि हजारों लोगों के जीवन को बेहतर बनाने में भी मदद की है।
तो देखा आपने किस तरह से छत्तीसगढ़ सरकार आपको जागरूक करने के लिए प्रयासरत है। और अब इसी विषय पर खास बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर खेमराज सोनवानी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Vistaar News में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
डॉक्टर सर, दो शब्द हैं, AIDS और HIV, ऐसे शब्द हैं जिसमें लोग काफी कंफ्यूज हो जाते हैं कि है क्या। AIDS को HIV समझते हैं, HIV को AIDS समझते हैं, वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते। इसको कैसे डिफ्रेंशिएट किया जाए?
जैसे आपने बताया कि एक आम आम लोगों में HIV और AIDS के प्रति संशय है या कन्फ्यूज़न है। आ, सिंपल सा जैसा कि अन्य वायरस संबंधी बीमारियां होती हैं उसी प्रकार का एक HIV just virus जिसको H I human immunodeficiency के नाम से जानते हैं, उसका एक संक्रमण है जिससे जैसे बाकी वायरस से हमको तकलीफ़ होती है, सर्दी जुकाम, बॉडी एक, वीकनेस, उसी तरह के शुरुआती लक्षण होते हैं। तो HIV एक सामान्य संक्रमण है। और जैसा कि बोला कि AIDS एक AIDS के नाम से लोगों में भय है, तो HIV जो सी, सिंपल सा एक वायरस इन्फेक्शन है, इसको यदि हम इग्नोर करते हैं या नज़रअंदाज करते हैं और उसके बारे में हमको जानकारी नहीं होती, इसलिए समय पर उपचार नहीं करते, तो वो एक हमारे जो शरीर की जो क्षमता है, जो इम्यूनिटी है, उसको कम कर देती है, जिसके कारण से अन्य बीमारियां हमको घेर लेती हैं, हमको मिलने लग जाता है। जैसे कि खासकर ट्यूबरकुलोसिस है, निमोनिया है, और इसी के बाद यदि हम उसका भी इलाज ना करें तो अन्य दूसरी बीमारियां आ जाती हैं, जिसको हम AIDS कहते हैं।
जी सर, इसके लक्षण क्या है? लोग समझ नहीं पाते कि मुझे AIDS हो गया, HIV हो गया है, तो उसको कैसे समझें? आम भाषा में एक आम नागरिक इसको कैसे समझ सकता है?
आ, पहली तो ये है कि हमारा अपना व्यवहार क्या क्या है। आ, जैसे हाई रिस्क ग्रुप कहते हैं जिसको जिनको संभावना होती है AIDS होने की, तो क्या है हमारा यौन व्यवहार क्या है, क्या हम इंजेक्शन के माध्यम से दवा ले रहे हैं या असुरक्षित ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स हम कहीं लिए हैं क्या, यदि ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स लिए हैं तो क्या हम सुरक्षित लिए हैं या उसकी जानकारी होनी चाहिए। और यदि इस तरह की आपके साथ घटना हुई है तो उसके बाद यदि लगता है कि हमको अचानक हमारा वज़न कम हो रहा है, भूख कम लग रही है और बार-बार संक्रमण हो रहा है, छोटी-छोटी तकलीफ हो रही है, डायरिया हो रहा है लंबे समय से, तो ये शुरुआती लक्षण हो सकते हैं कि आप HIV से संक्रमित हैं।
बिल्कुल। और सर दूसरा सवाल ये रहेगा कि AIDS जो है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट कैसे होता है? क्या एक ही तरीका है जिसकी वजह से उसमें ट्रांसमिट हो जाता है या फिर अन्य भी कई कारण हैं इसके?
एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने के मुख्य रूप से जो कारण है वो असुरक्षित यौन संबंध है। दूसरा जो अधिकतर जो हमको मिल रहे हैं वो है कि ऐसे युवा जो इंजेक्शन के माध्यम से नशा करते हैं और उस इंजेक्शन का शेयर करते हैं आपस में, एक ही इंजेक्शन से दो तीन लोग आपस में नशा का दवा लेते हैं, उनमें संभावना अधिक हो जाती है एच आई वी फैलने की। उसके अलावा जो असुरक्षित ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स हो जाता है वो भी एक कारण है। यद्यपि राज्य के सभी ब्लड बैंक में हमारा HIV स्क्रीनिंग के बाद ही किसी को खून दिया जाता है, लेकिन इसकी संभावना बहुत नगण्य है।
जी बिल्कुल, और ये भी लोगों में भय रहता है कि मल्टीपल सेक्स करने से भी ट्रांसमिशन हो सकता है, क्या इसके भी संभावनाएं हैं?
हाँ, चूँकि इसमें जो असुरक्षा की संभावना ज़्यादा रहती है, कारण कि हम सुरक्षित उपाय का उपयोग नहीं कर सकते, कर पाते हैं, इसलिए संभावना बढ़ जाती है।
बिल्कुल सर, सबसे पहले जब लोगों को जांच के लिए जाना होता है, उनके दिमाग में एक ही बात आती है, खर्च, कहीं पैसे ज्यादा ना खर्च हो जाए।
जी या
तो क्या इसके जांच कराने में, इलाज कराने में ज्यादा पैसे खर्च होते हैं? क्योंकि कई लोग इसकी वजह से अपना इलाज नहीं कराना चाहते हैं।
यह बात सही नहीं है। राज्य स्तर पर और इवन भारत सरकार स्तर पर जो HIV की जो जांच है वो एकदम पूर्णतः निःशुल्क है शासकीय अस्पतालों में, जिसको हम H I V counselling and testing centres के रूप में जानते हैं, ICTC सामान्य तौर पर बोलते हैं, वो उसके माध्यम से निःशुल्क जांच होती है। उसी प्रकार जैसे पॉजिटिव आ जाता है कोई मरीज तो उनको एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स, मतलब AIDS के लिए जो उपचार की एक दवा है वो हम निःशुल्क पूरे जीवन भर उनको उपलब्ध कराए रहे कराया जा रहा है। इसमें कोई खर्च की गुंजाइश नहीं है।
बिल्कुल सर, पहले लोगों के अंदर एक भय रहता था कि अगर मुझे HIV हो गया है, AIDS हो गया है, तो मतलब कि अब सीधा मेरी मौत होनी है। लेकिन अब इसके लिए क्या-क्या वैक्सीनेशन उपलब्ध हो गए हैं, किस तरीके से एक आम नागरिक अपना इलाज करा सकता है और किस स्टेज पे आने के बाद उसकी मौत हो सकती है, एक बार वो भी विस्तार से समझाइएगा।
HIV के लिए जो अभी जो हम दवा हमारे पास उपलब्ध है और जो प्रिस्क्राइब दे रहे हैं मरीजों को, वो काफ़ी हद तक सुरक्षित दवा है। जैसे कि अन्य बीमारियों के लिए हम देते हैं, इसका साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ही कम हो गया है और इसलिए जो यदि कोई व्यक्ति HIV पॉजिटिव आने के बाद यदि नियमित रूप से दवा का सेवन कर रहे हैं और जो चिकित्सक है जो ART सेंटर्स में सलाह देते हैं विशेषज्ञ, उनके मार्गदर्शन में यदि हम बिना अवरुद्ध के या बिना छोड़े हुए दवा नियमित ले रहे हैं तो हम सामान्य जीवन जी सकते हैं। इसमें कोई शंका नहीं है। इसलिए मेरा रिक्वेस्ट होगा कि यदि HIV किसी को हो गया है और दवा चालू कर लिया है तो वो निरंतर अपनी दवा का सेवन करें और जैसा चिकित्सक का सलाह है समय-समय पर काउंसलिंग के लिए या अन्य बीमारियों की जांच के लिए ज़रूर आएँ।
बिल्कुल सर, HIV एक ऐसी बीमारी है जो माँ बाप से भी बच्चों में आ जाती है, तो क्या प्रेग्नेंट जो महिलाएं होती हैं वो किसी बचाव का इस्तेमाल करके अपने बच्चे को सुरक्षित रख सकती हैं इससे?
ये बहुत ही अति आवश्यक बात है। राज्य में सभी लग एएनसी जो गर्भवती महिलाएँ हैं उनका शत प्रतिशत हम एचआईवी स्क्रीनिंग कर रहे हैं। गर्भवती महिलाओं से मेरा आग्रह होगा कि वो गर्भ के पहले तीन महीने में एचआईवी की जांच जरूर करा लें, ताकि बच्चों में होने आने वाले बच्चों में संक्रमण की गुंजाइश बहुत कम हो जाए। और यदि नहीं भी करा पाते तो एटलीस्ट दूसरे ट्राइमेस्टर में या छः महीने के अंदर तो अनिवार्य रूप से करा लेना चाहिए। और यदि एचआईवी किसी को पॉजिटिव आ जाता है, रिएक्टिव है, तो उसका प्रसव संस्था में ही होनी है और चिकित्सक के सलाह पर सुरक्षित प्रसव कराएं।
बिल्कुल। तो सर देखिए, लोगों को जागरूक करना तो बेहद ज़रूरी है ही, और आप भी बता रहे हैं कि राज्य सरकार इसके लिए कई काम कर रही है, अलग-अलग प्लान्स तैयार किए गए हैं। तो राज्य सरकार के द्वारा क्या प्लान्स तैयार किए गए हैं, राज्य सरकार लोगों को जागरूक करने के लिए क्या कुछ कर रही है, वो भी एक बार विस्तार से बताइएगा।
जन जागरूकता के लिए समय समय पर टीवी के माध्यम से या न्यूज़पेपर के माध्यम से हम जानकारी देते हैं। उसके अलावा भी जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम्स हैं, ट्विटर्स हैं, उनके माध्यम से जो टोल फ्री नंबर है वन ज़ीरो नाइन सेवन, उससे भी हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि किसी को हिचक है, शंका है कि मेरे को एचआईवी के बारे में किससे बात करूं या बात करने में असहज होते हैं, तो one zero nine seven number dial कर आप व्यक्तिगत रूप से या प्राइवेसी के साथ पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, छत्तीसगढ़ सरकार ने कई जगहों पर, अलग-अलग जगहों पर एआरटी केंद्र स्थापित किए हैं। ये एआरटी केंद्र क्या है और लोगों को इसके बारे में बताना भी बेहद ज़रूरी है, तभी तो लोग पहुंचेंगे और अपना बेहतर इलाज कराएंगे। तो ये क्या है सर, एक बार ये भी एक बार विस्तार से आप बता दें।
एचआईवी संक्रमण होने के बाद उनको उपचार की आवश्यकता होती है और चूँकि उपचार बहुत विशेषज्ञ चिकित्सकों के मार्गदर्शन में लेना होता है, इसके लिए एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी सेंटर्स हैं, एआरटी सेंटर जो मेडिकल कॉलेज में हैं, पाँच सात मेडिकल कॉलेज और जिला चिकित्सालय दुर्ग में इसकी वो सुविधा है, जहां निःशुल्क काउंसलिंग अर्थात सलाह और उपचार निःशुल्क प्रदान की जा रही है। इसे हम एआरटी सेंटर्स के नाम से जानते हैं।
बिल्कुल सर। सर, समाज में ऐसा भी है कि एचआईवी और AIDS को लेकर काफ़ी भेदभाव है लोगों के मन में, इसको कैसे दूर किया जा सकता है, क्योंकि इसको दूर करना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं दूर करने के लिए?
आ, आज की समय में HIV संक्रमण किसी व्यक्ति को हो जाता है तो सामान्य तौर पर हम उसको उनके व्यक्तिगत व्यवहार से जोड़कर देखते हैं या सही नहीं है। इसलिए आम लोगों से मेरा व्यक्तिगत आग्रह होगा कि कोई भी संक्रमित किसी कारण से हो गया है तो उनके साथ भेदभाव ना करें। उनके साथ जैसे अन्य बीमारियों जैसे टीबी है या डायबिटिक है, हाइपरटेंशन से पीड़ित मरीज हैं, उनके साथ हम कोई व्यवहार दुर्व्यवहार नहीं करते हैं, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते। इसी प्रकार से HIV जो किसी को संक्रमित हो गया और उसकी जानकारी में है कि इस मेरे घर के परिवार के सदस्य को या ऑफिस के स्टाफ को HIV है, तो उनके साथ वही व्यवहार करें जो अन्य बीमारी से पीड़ित हैं, उनके साथ हम व्यवहार करते हैं, जिससे कि उस व्यक्ति के जो इम्यूनिटी है, उसको जीने की जो ये जो इच्छा है वो बराबर बने रहें, ताकि उन दवा का कुप्रभाव ना हो।
सर, सरकार ने एक लक्षित हस्तक्षेप योजना भी तैयार की है, ये योजना क्या है और लोगों को इसके बारे में कैसा पता, कैसे पता चलेगा, क्योंकि कई लोग इसके बारे में जानते नहीं, उनको पता नहीं होता है। तो एक बार ये भी बताइएगा कि ये जो हस्तक्षेप लक्षित योजना है ये क्या है और लोग इसके बारे में जाने तो किनके लिए है, किनको वहां पर पहुंचना अपना इलाज कराने के लिए।
जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि लक्षित योजना है तो मतलब कोई टारगेटेड ग्रुप है जो HIV के लिए संभावित रहते हैं, जैसे कि महिला यौनकर्मी हैं, उसके अलावा जो इंजेक्शन यूज़र हैं, जो युवा हैं, ट्रक ड्राइवर्स हैं जो लंबे समय से लॉन्ग डिस्टेंसिंग डिस्टेंस ट्रक्स हैं, जो काफ़ी दिन से घर से बाहर आते हैं, पंद्रह दिन महीनों दिन, तो वैसे व्यक्ति जो है असुरक्षा के घेरे में रहते हैं। उसी प्रकार जो माइग्रेशंस होते हैं, जो एक राज्य से दूसरे राज्य जाते हैं और अकेले माइग्रेशन होता है, सिंगल माइग्रेशंस होते हैं, उनमें इस तरह के HIV के संक्रमण में आने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो ऐसे समूहों को टारगेट करने के लिए, उन तक पहुंचने के लिए एक एनजीओ के माध्यम से हम उनकी सेवाएं देते हैं। HIV के लिए काउंसलिंग, टेस्टिंग्स, उनके उपचार, उनके फॉलोअप के लिए एक एनजीओ है जिसका, जिसको हम टारगेटेड टीआई कहते हैं, टारगेटेड इंटरवेंशंस। तो स्पेसिफिक लक्ष्य के साथ उनके साथ हम पहुंच पाने में सक्षम हो रहे हैं, जिनको लक्षित जो हस्तक्षेप परियोजना कहते हैं।
सर, राज्य सरकार जो है टीबी की बीमारी से भी निजात पर, पाने के लिए कई योजनाएं चला रही हैं, जैसा कि आपने भी अभी जिक्र किया है, तो ये कहां-कहां पर योजनाएं इसकी चलाई जा रही हैं और किस तरीके से लोग वहां पर पहुंच पाएंगे?
देखिए, जो एच HIV/AIDS कार्यक्रम है और राज जो क्षय नियंत्रण कार्यक्रम है, दोनों में यदि किसी व्यक्ति को टीबी संक्रमण हो जाता है अथवा HIV संक्रमण होता है तो यह कंपलसरी है कि HIV मरीज का टीबी जांच कराएंगे और जो टीबी जिनको संक्रमण है उनका कंपलसरी या अनिवार्य रूप से हम HIV का स्क्रीनिंग कर रहे हैं, ताकि ये जो घातक कॉम्बिनेशंस हैं या दोनों टीबी और HIV किसी व्यक्ति को हो जाता है तो उसमें उनको स्वास्थ्य की गिरावट में या उनके जो लाइफ स्पान है उसमें कमी आने की गुंजाइश रहती है। इसलिए शत प्रतिशत दोनों बीमारियों का आपस में स्क्रीनिंग हम अनिवार्य रूप से कर रहे हैं।
सर, क्या ये ज़रूरी है कि किसी को टीबी है तो एचआईवी भी है, दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं कैसे आखिर?
चूँकि दोनों बीमारियां में हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम हो जाती है और चूँकि टीबी अधिकतर लंग्स को प्रभावित करता है और लंग्स प्रभावित कंप्रोमाइज़ होने के बाद या उनमें परेशानी आने के बाद एचआईवी संक्रमण के कारण निमोनिया होने की गुंजाइश बढ़ जाती है, इसलिए ये दोनों का टेस्ट कराना अनिवार्य है।
सर, टीबी से निजात पाने के लिए राज्य सरकार फिलहाल क्या कुछ कर रही है?
टीबी के लिए अभी हम आगामी सात दिसंबर को एक हंड्रेड डेज़ कैंपेन करने जा रहे हैं। सौ दिन का अभियान है जिसके अंतर्गत डोर टू डोर जो टीबी के लक्षण के लक्षण के आधार पर हमारे जो स्थानीय अमले हैं, कार्यकर्ता, फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, वो सर्वे करेंगे। उसके बाद जो सस्पेक्ट होंगे, जो संभावित टीबी के मरीज मिलेंगे, उनका हम जो टीबी जो जांच केंद्र है वहाँ पर जांच करके उनका इलाज भी निःशुल्क हम उपलब्ध कराने वाले हैं।
बिल्कुल। सर, टीबी का इलाज कितने दिनों में हो सकता है? क्योंकि टीबी भी एक ऐसी बीमारी है जिसका पहले कोई इलाज नहीं था, लोग खांसते खांसते मर जाते थे, खून आता था, लोग उनसे दूरी बना लेते थे, लेकिन अब मिनिमम कितने डेज लगते हैं इससे ठीक होने के लिए?
टीबी में मुख्य रूप से दो कैटेगरी है। एक जो सिंपल टीबी है, जो सेंसिटिव टीबी है, जो दवा से संवेदनशील रहते हैं, मतलब वो जो दवा हम टीबी की देते हैं उसकी भी जांच कर रहे हैं, रेजिस्टेंस है कि नहीं, उसके लिए सूटेबल है कि नहीं। यदि डीएसटी टीबी है या उस उसकी उपचार लगभग छः महीने लगता है। और यदि रेजिस्टेंस टीबी है, किसी दवा का उनको असर होने की चांसेस कम है, तो उनका इलाज हम एक साल तक करते हैं। और एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी है, मतलब कि लंग्स के अलावा भी हमारे अन्य शरीर शरीर के अन्य भागों में भी टीबी होने की चांसेस रहते हैं, हो सकते हैं, उनका इलाज थोड़ा सा अधिक रहता है।
जी सर, राज्य सरकार ने टोल फ्री नंबर जारी किया है AIDS की जानकारी के लिए, साथ ही साथ टीबी की जानकारी के लिए भी AIDS के लिए आ, उन्होंने जो है टोल फ्री नंबर जारी किया है। लेकिन इसके साथ मोबाइल ऐप के बारे में भी कुछ जानकारी सामने आई कि सरकार ने इसके लिए मोबाइल ऐप भी बनाए हैं, इसको लेकर क्या डिटेल्स हैं वो भी शेयर करेंगे।
मोबाइल ऐप्स के माध्यम से जो है वो जानकारी मिल सकती है आपको, जिसमें कि डिटेल्स टीबी और HIV/AIDS के भले अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं, उसके माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
जी सर, एआरटी केंद्र बनाए गए हैं राज्य में अलग अलग जगहों पे, आठ एआरटी केंद्र बनाए गए हैं अभी तक, वो कहाँ कहाँ पर हैं और वहाँ पर कितना खर्च मिनिमम लोगों के ऊपर आ सकता है अगर वहाँ पे वो पहुँचते हैं अपना इलाज कराने के लिए?
जी। मेडिकल कॉलेज जैसे रायपुर है, बिलासपुर है, मेडिकल कॉलेज जगदलपुर, कोरबा, रायगढ़, राजनांदगांव, ये मेडिकल कॉलेज हैं जहाँ एआरटी सेंटर्स हैं। यहाँ इलाज, जांच का और सलाह का कोई चार्जेस या शुल्क नहीं लिया जाता। इसके अलावा जिला चिकित्सालय दुर्ग में एआरटी सेंटर्स है, वहाँ भी निःशुल्क इलाज होते हैं, होती है। यहाँ आप बेहिचक अपना इलाज करा सकते हैं, जांच करा सकते हैं, इसमें कोई खर्च होने की संभावना नहीं है।
बिल्कुल सर, कंपाइल करते करते एक छोटा सा मैसेज आप AIDS और टीबी मरीजों को कुछ देना चाहें तो।
टीबी मरीजों और या एचआईवी संक्रमित मरीज हैं, उनसे मेरा रिक्वेस्ट होगा, जब भी आपको लगता है कि मेरे को टीबी हो गया है, जांच के पश्चात कंफर्म हो गया है या एचआईवी हो गया है, तो आप नियमित रूप से अपना इलाज चिकित्सक के सलाह पर कराएं। इसमें कोई इंटरप्शन ना करें या मतलब बीच में रुकावट ना लाएं। और यदि आपको लगता है कि दवा कम पड़ गया है तो एक एक हफ्ता पहले आ जाएं ताकि आपकी दवा की निरंतरता बनी रहे।
तो अब आपने सुन लिया है, समझ लिया है कि AIDS से बचने के लिए आप क्या कुछ कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आपकी जिंदगी सिर्फ आपकी नहीं है, आपके परिवार की भी है। और आज विश्व AIDS दिवस के मौके पर Vistaar News उम्मीद करता है कि आप अपने घर से निकलेंगे, अपना इलाज कराएंगे, क्योंकि देखिए विकासशील भारत को विकसित और स्वस्थ भारत बनाने में आपका भी अहम योगदान है। डॉक्टर साहब, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.